युनिवेर्सल टार्ण इंडिकर विद ब्रेखलंब है भाई लो किया आप ढूंडेँआए और एक टार्ण इंडिकर विद ब्रेकलंब देन इस वीडियो इस वीडियो मैपको मिलेगा कहाँ से ए जो पर्ड़क्त है इसको आपको खहितना है इसको जो quality है कैसा है और इसको install करने के बाद इसको जो look से वो कैसे आता है और इसको कैसे step by step install करना है तो चलिए start करते हैं इसके वीडियो कि अग्याइब करने को बैक तो दे चैनल इस से फेंच जाय और वाचिंग बाइक्स और तो चलिए start करते हैं वीडियो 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 आज के विडियो वह उने वाले कस्टम इंडिकेटर की ओपर और यह मैंने पर्चेस किया है एमाजों से और इसको मैं इंस्टल करने वालो मेरा जो कस्टम टेल टेटी था उसमें तो चलिए पहले इसको अन्बोक्सिंग करते हैं इसको जो क्लेटी है वो आपको दिखाते हैं और यहां पर आपको टू कलर प्रेटर्न मिलेगा जो यूनिक है तो चलिए इसको इसको इ खाइदा है Amazon.com से और इसको जो लिंक है वो आपको description में मिल जाएगा वासाब इसको खरी सकते हो तो चलिए इसको खुलते हैं और इसके अंदर जो product है वो आपको दिखाते हैं तो इसको खोड़ने के बाद यहाँ पर जो पहला item आपको मिल रहे हो है इसका bill और यहाँ पर मैंने टोटल पे किया है 265 रूपीस आप यहाँ पर देख सकते हो तो इसके हिसाब से जो price है बहुत दी लो है आप देख सकते हो एक बार और इसके साथ है आपका जो product है में product जो turn indicator है तो चलिए इसको खोलते है और इसके अंदर जो turn indicator से उसको निकलते है तो यह है आपका product अगर product को closely दिखा है आपको तो चलिए इसको देखा थे closely तो यहाँ पर आप देख सकतो इसका जो materials है ओ ठीक ठाकी है बाट यहाँ फ्लेक्सिबल मेट्रेस आपको नहीं इसको बेंदी मिलेगा तो आपको इभी custom tell TD में इसको इंस्टल कर सकतो और यहाँ पर आपको जो turn indicators है उसके साथ इसका ब्रेक लाइट भी मिलेगा तो इसका जो light का जो quality है बहुत ही बहत्तरिन है तो चलिए पहले इसको इंस्टल करते है और इसके बाद इसका जो looks है वो कै इसको भी बेस्ट राएगा तो पहले यापका जो turn indicators है उसका जो टेल टेडी है या custom tell टेल इए वह आपको फीटिंग्स कर ले नहीं और इसके बाद इसका जो वायर है उसको आपको लेके जाना है सीट के नीचे वहाँ पर आपका जो turn indicators है उसका wiring है तो यापर वायर के साथ इसको attach करना है तो चली इसको लेके जाते हैं और वह आपके जो वारिंग से उसके साथ इसको Attach करते हैं और यहाप अगर इंटिक्रेटर की वायर की बात केरें तो यहाफर जो आपका रे caclar का वायर है व ق्रेग की लिए और वाइट कलर का जो वाइर है वो है आपका टान इंडिगेटर के लिए और ब्लैक कलर का जो वाइर है वो है आपका निगेटिव तो चलिए जो मुड़सेगल है उसका जो वाइर से उसको आपको दिखाते तो यहापे आप देख सेकतो तो यहापे जो tarn indicator का wire है, उसके plug के साथ आपको white को connect करना है। और इसके बाद जो negative plug है, उसमें आपको black colour का wire है, ग्रीद का wire है, उच के बाद आपको red light का wire है, उसको attach करना है। तो यहाँ पर अगर 100 के बात करें तो यहाँ पर देख सकतो यह जो प्लाग है यह है ब्रेक लैटर प्लाग और यहाँ पर जो कलर है आप देख सकतो वायर का ग्रीन एन योलो कलर का उसमें आपको डालना है आपका जो डालना है आपका जो डायग्रम है वारिंग डायग्रम है हो जाएगा और ऐसी सेम होए आपका जो लेफ साइट के इंडिकेटर से उसका जो वाइर से उसको अपको करनेट करना है तो चले इसको कर लेते और इसके बाद इसका जो लूक से कैसे आता है उसको आपको दिखाते है करें है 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 तो यह पर एगेन मुझे हिल्प किया है शुमन भाई तो थैंक्स शुमन फॉर यो हैल्प कि अगर आपको अच्छा लागा अगर आपको अच्छा लेकर प्लीज इसको लाइक किजिए शेर किजिए और अगर आपकी मन में कोई भी कोसें सो रिगरिंग इस प्रोड़क्ट तो कमें सेक्षिम में कॉमें किजिए आपको थुरां तपकर जो रिप्ले है वो मिल जाएगा और अगर इस चैनल पर न्यूँ हो तो जल्दी से हम लोग जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि यहां पर आपको मिलेगा बहुत सारा मोडिविशन टिप्स एंड लेटे स्टिकरिंग वीडियो और यहां से आपको स्टिकर फाइल फ्री में मिलेगा तो चलिए नेक्स्ट टू के मिलते नए वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचि प्रके बखोड़न के समय से एंड वीडियो कि इस लिए जिए वीडियो के वीडियो को फ्रिवाग के समय से वीडियो के सी